सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, आप सभी लोगों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। एक नए लिटर्जिकल कैलेंडर ईयर में हम लोग आज के दिन से प्रवेश करेंगे। आगमन काल का पहला दिन है, पहला इतवार है, दिसंबर के तीन तारीख है। आगमन के इस काल में हम लोग प्रवेश करते हैं और इसी के साथ कैथोलिक <coughs> कलीसिया के अंतर्गत हम लोग एक नए, नए साल में प्रवेश करते हैं। और आज के दिन में विशेष रूप से मैं आप सबों के सबों का स्वागत करता हूं। Sunday password to the world इस शीर्षक के अंतर्गत आगमन काल के पहले इतवार यानी कि दिसंबर के तीन तारीख के वचन पर मनन चिंतन करते हुए आगमन काल की हमारी तैयारी शुरू करने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के दिन में मुख्य रूप से हम सबों के लिए मनन चिंतन करने का विषय है आगमन काल से संबंधित बातें। आगमन किसका? सबसे पहला पहला बिंदु है मनन चिंतन करने के लिए आगमन किसका? आगमन प्रभु यीशु का, जो कि दो हज़ार तेईस साल पूर्व हो चुका है। दो हज़ार तेईस साल पूर्व प्रभु यीशु मसीह का आगमन मनुष्य के रूप में इस धरती पर हो चुका है। तो आज के दिन में जब हम सभी इस आगमन काल को जब प्रवेश करते हैं, इसको मनाते हैं, तो इसमें हमारा तात्पर्य, हमारा लक्ष्य क्या होना चाहिए? हर दिन प्रभु का आगमन हमारे जीवन में होना चाहिए। प्रार्थना के द्वारा, संस्कारों के द्वारा, प्रभु के वचनों के द्वारा, प्रभु के सानिध्य में बैठ कर प्रभु के अनुभव के द्वारा प्रभु का आगमन हमारे जीवन में होना चाहिए। और इस बात की तैयारी के लिए कलीसिया ने हर साल हम सबों को ये समय आगमन का काल दिया गया है, जिससे कि हम सभी अच्छी तैयारी करते हुए प्रभु यीशु मसीह का जन्म दिवस को बड़े सुंदर तरीके से हर्ष और उल्लास के साथ एक दूसरे को मुबारकबाद देते हुए, एक दूसरे के लिए शुभकामनाएं देते हुए हम लोग इसको बड़े हर्ष और उल्लास के साथ मना सकें। इसलिए यह तैयारी का समय है, आध्यात्मिक तैयारी का समय है। पहला बिंदु है आगमन को लेकर हम लोग मनन चिंतन करें। दूसरी, दूसरा बिंदु है आगमन कैसे होगा। आज के दिन में हमारे जीवन में आगमन प्रभु यीशु का कैसे होगा? आगमन करने के लिए प्रभु यीशु का हम सबों के लिए ज़रूरत है निर्गमन पर ध्यान दें। दूसरा बिंदु है आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए निर्गमन क्या है? निर्गमन बाहर, बाहर जाना, बाहर निकालना। तो हमें क्या, हमारे जीवन से क्या क्या बाहर निकालना है? प्रभु यीशु को हमारे जीवन में आना हो, प्रभु यीशु मसीह का अनुभव, प्रभु यीशु मसीह की उपस्थिति, प्रभु यीशु मसीह का सानिध्य, प्रभु के आशीष, प्रभु के बरकतें, प्रभु की पवित्रता हमारे जीवन में आना हो, तो हमारे जीवन में बहुत सारी चीज़ें आ चुकी हैं जो प्रभु के वचन के अनुरूप नहीं है, अनु, प्रभु के अनुसार नहीं है, प्रभु की योजना के अनुसार नहीं है। दुनिया की बातें हैं, दुनिया के चीज़ें हैं, लालच की बातें हैं, स्वार्थ की बातें हैं, अलग-अलग प्रकार के पापमय आदतें हैं, पापमय विचारधाराएं हैं, पापमय कार्य हैं, इन सभी का निर्गमन होना बहुत ही ज़रूरी है। जब इन सभी बातों का निर्गमन होगा, मैं अपने आप को तैयार करूंगा प्रभु यीशु को ग्रहण करने के लिए, प्रभु यीशु को अपने जीवन में स्वागत करूंगा। जब मैं जो कुछ प्रभु के विरुद्ध है उसका निर्गमन करूंगा, तब प्रभु का स्वागत कर पाऊंगा। इसलिए यह दूसरा बिंदु बहुत ही ज़रूरी है, निर्गमन। पहला है, पहला शब्द है आगमन, दूसरा शब्द है निर्गमन। और निर्गमन करना हो तो हमें गंभीरता से इसकी तैयारी करनी होगी, तभी जाके प्रभु यीशु मसीह का सचमुच हमारे जीवन में फिर एक बार एक नए सिरे से एक आगमन होगा। और जब प्रभु का आगमन होगा, हम सभी जानते हैं कैसे जीवन बदलता है, विचार बदलते हैं, विचारधाराएं बदलते हैं, सोच बदलती है, दृष्टि बदलती है, दृष्टिकोण बदलता है, नाम बदलता है, काम बदलता है, इंसान नया होता है। जकीउस के घर में प्रभु यीशु मसीह का आगमन हुआ, ज-, ज-, आगमन हुआ, जकीउस का जीवन बदल गया, काम बदल गया, नाम बदल गया, व्यक्तित्व बदल गया और सब कुछ नया हुआ। वैसे ही हमारे जीवन में होने के लिए कलीसिया ने यह सुंदर समय हम सबों को दिया है, आगमन का काल। तीसरा बिंदु है आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए, जो कि आज के सुसमाचार के द्वारा हमें बताया गया है, जागते रहने की ज़रूरत। जागते रहने की ज़रूरत। जब हम जागते रहेंगे, यानी कि जागने का तात्पर्य यहाँ पर यह है, एहसास करना है कि मैं कहाँ पर खड़ा हूँ। जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं नबी हग्गै का ग्रंथ अध्याय एक पद संख्या पाँच छः सात में अगर हम पढ़ेंगे, वहाँ पर बात बताई गई है, अपने अपने परिस्थिति पर विचार करो, अपने स्थिति पर विचार करो। तो एक प्रकार से हमें अपने आप में विचार करना, मैं कहाँ पर पहुँचा हूँ, कहाँ पर खड़ा हूँ, कहाँ किस मुकाम में, किस दिशा में मैं जा रहा हूँ, इस बात पर अपनी स्थिति पर विचार करने की ज़रूरत है। और इसको कहते हैं जा, जागते रहना, जागरूक होना, सेल्फ अवेयरनेस, जागरूक होना ये बहुत ही ज़रूरी है। और जागरूक होने के लिए यह आगमन का समय हमें दिया गया। वही बात आज के सुसमाचार के द्वारा हमें बताई गई है, जागते रहो, यानी कि जागरूक हो जाओ। और हम बाइबल में पढ़ते हैं, जब उड़ाऊ पुत्र जागरूक हुआ अपनी परिस्थिति को लेकर, तब उसको लगा कि मैं गलत हूँ, मैं गलत जगह पर हूँ, गलत कार्यों में फंसा हूँ, बुराई में, पाप में हूँ। तब जाके वो निर्णय लेता है, मैं यहाँ से उठूंगा, जाऊंगा, ये मेरा जगह नहीं है। इसलिए आगमन का काल में हमें जागरूक होने के लिए प्रभु का वचन हमें बुलाता है। चौथा बिंदु है आगमन का काल में हम सबों के लिए मनन चिंतन करने के लिए होश में आना। उड़ाऊ पुत्र को जब वो जागरूक हुआ, वो होश में आया, तब उसको पता चला, वो देख पाया सही क्या है, गलत क्या है, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, क्या मेरे जीवन में होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, इन सभी बातों को, बातों को फ़र्क कर पाया। इसलिए वो बाइबल में बताया गया होश में आया। जब होश में आया, वहाँ पर वो नहीं रहा, उस गंदगी में, उस पाप में, उस बुराई में नहीं रहा। उसने निर्णय लिया, मैं यहाँ से उठूंगा और जाऊँगा पिता के पास, पिता से कहूँगा पिताजी मैंने स्वर्ग के विरुद्ध आपके विरुद्ध पाप किया है। एक ऐसा मनोभाव होना आवश्यक है आगमन के काल में। इसलिए पांचवा बिंदु है, चौथा बिंदु है होश में आना। हम सबों के लिए होश में आने की ज़रूरत है। जब होश में आएगा इंसान तब निर्णय लेगा कुछ बेहतरीन करने के लिए। पांचवा बिंदु है मनन चिंतन करने के लिए पश्चाताप करना। उड़ाव पुत्र ने पश्चाताप किया, उसने तय किया मैंने गलत किया, इसलिए मैं अपने पिता के पास जाऊंगा, पिता से कहूंगा पिताजी मैंने स्वर्ग के विरुद्ध आपके विरुद्ध पाप किया, मुझे एक नौकर जैसा रख लीजिए। दृढ़ इच्छा के साथ पिता के साथ जुड़ने के दृढ़ इच्छा के साथ वो गया, पश्चाताप किया और पिता ने उसको उसके पछतावे पर उसको माफ़ करते उसको गले लगाया, उसको स्वीकार किया। वही पिता परमेश्वर चाहता है कि हम सभी पश्चाताप करें, सच्चा पश्चाताप करें, एक अच्छा पाप स्वीकार करें और उस पिता के पास जाएं। वो पिता हम सबों को गले लगाने के लिए तैयार है। और यही संदेश है आगमन का काल का, यही संदेश है ईश्वर का कि ईश्वर हम सबों से आज भी प्यार करता है। छठा बिंदु है आज के दिन में मनन चिंतन करने के लिए, घर वापस जाना। घर वापस जाना। हमारा घर, हमारा घर कहाँ है? हमारा दिल जहाँ होगा वहाँ हमारा ध्यान केंद्रित होगा। यानी कि प्रभु पर, प्रभु, प्रभु में हम जिएं, प्रभु के वचनों को अपने दिल में रखें और तब जाके हमारा असली वो स्वरूप और रूप निखर जाएगा। इसलिए हम लौट के जाएं उस प्रभु के पास, लौट के जाएं उस प्रभु के पास। प्रभु यही संदेश हम सबों को देता है, लौट के आओ मेरे पास। हम इधर उधर इधर उधर दुनिया में भटक रहे हैं, इसलिए प्रभु हमें बुलाता है, हम प्रभु के पास लौट के जाएं। सातवां बिंदु है पिता के साथ आनंद मनाना। सातवां बिंदु है पिता के साथ आनंद मनाना। प्रभु हम सबको इसलिए बुलाता है कि हम प्रभु के साथ आनंद मनाएं। दुनिया में आनंद क्षण भंगुर है, चार दिन का है, कुछ समय का है, इसलिए शाश्वत आनंद, खुशियाँ, प्रेम प्रभु से हमें मिलता है। इसलिए प्रभु के पास लौटने के लिए प्रभु हमें आज के दिन में बुलाता है। इसलिए भाइयों बहनों, आज के वचनों पर हम लोग मनन चिंतन करें। आगमन का काल काल में हम लोग बड़े, बड़े उल्लास के साथ, हर्ष के साथ, बड़ी ईमानदारी से अपनी तैयारी करें, आध्यात्मिक तैयारी करें, ताकि हम लोग प्रभु में आनंद मना सके। फिर एक बार हमारा जीवन रिचार्ज हो, फिर एक बार हम सभी प्रभु के कार्य के लिए, प्रभु की सेवा के लिए परिपक्व होने पाएँ। इसलिए प्रभु से हम लोग प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए, आज के वचनों के लिए। आगमन के काल के पहले इतवार के इस दिन में प्यारे प्रभु जी, हम आपसे विशेष आशीष और बरकत चाहते हैं कि हम सभी इस आगमन के काल में अपनी सच्ची तैयारी कर सकें, आध्यात्मिक जीवन में नवीनीकरण ला सकें और इस प्रकार से प्रभु आपके साथ हमारा रिश्ता संबंध मजबूत हो सके। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।